सांथ स्क्राफना नदी की वजह से बाड और नदी कटाव की सम्हाइब राश्ट्रिय पुनर्वास नीती के तहट हर विस्थापित को पुनर्वास का अधिकार है। कर से कम भूमी है उनको पांच डिसमिल जमीन दी जाएगी। चार डिसमिल आवास के लिए और एक डिसमिल समधाइक रास्ते या समधाइक भवन के लिए। नगीना देवी जो इसी गाउं की रहने वाली है, इसी पंचायद की रहने वाली है, यह अपनी जमीं के लड़ रहे हैं। लेकिन सरकार आज भी नहीं हां से वहां दोड़ा रही है। जो में पर इसी गाउं के लिए गांपने में आज जमीन में तेना जमीन में कोई रहे थी उमनिके। यह लोग बिल्कुल गलत कर रहे हैं, जब पड़किरिया में सरकार इदम लगी हुई है, अभी बीच में एलेक्शन के कारण समय के डिश्टर्ब हो गया लोग, नहीं तो इनको परचा मिल जाता है, इधर ही मिल जाता है लोग को परचा, कह रहे हैं कि कई बार आपके पास लो जैसा कि SDO और CEO कहते हैं, कि जमीन बंदोबस्ती के लिए तैक की गई है, लेकिन विस्थापितों का कहना है कि CEO, SDO और DM उन्हें लगातार दोडाते रहते हैं हम लोग को दो साल हो गया, घर कटे हुए, लोड़ते हुए, उहां जाते हैं तो उहां जाएए, उहां जाते हैं तो पाटना जाएए, तब उहां से घुमकर, सौर हर जगा घुम गए, हम लोग को बात कोई सुनते नहीं है कि यह जो उनकी समेदन हिंता है वो दूर हो और जो साशन में रूलर होने का एक हुमान है दंब है खमंड है वो विनमर बने और जो निती बनी हुई है गरीबों के पक्ष में उसको लागू करें बिना पैसे के लागू करें कि अबरेंगे या जीतेंगे घाम होगा पानी होगा कुछो कुछ भूगा हमको गोली लग जाएगा हमें ही रहेंगे हम एह से नहीं जाएंगे हमारे घृदुवार वहां लाटकर राया है दौर से वहां पर अमरा लड़का लेकर बैटा है अगी लगा कर फूंपेंगे हमें रदा क्या मांगे है अप लोगों की है गारीटी जगा एकसी आवाज अपनी एकसा अंदाज है एकसे कदम है आ रा एक कदम ताल है एक कसे कदम है एक कदम है मैं वर्शा बिहार से इंडियन में खून है वर्लोशे के बिल्लियां विजलियों से खाग कर दो सोने के बस्तियां